फिलहाल तो देश में एक ही high speed rail project है जो अंडर कंस्ट्रक्शन है, हमारा Mumbai-Ahmedabad high speed rail project. लेकिन कुछ दिनों पहले मैंने आपको बताया था कि गवर्नमेंट अनाउंसमेंट कर चुकी है डायमंड क्वाड्रिलेटरल बनाने के लिए। ये बेसिकली सारे बड़े मेट्रोपॉलिटन सिटीज और कुछ दूसरे इंपॉर्टेंट सिटीज को कनेक्ट करने वाली high speed bullet train lines होंगी। लेकिन इनके ऊपर कोई भी काम अभी नजर नहीं आ रहा है। कई लोग उत्सुक है कि कब मुंबई से Delhi तक हम जा सकेंगे, Delhi से वाराणसी और कलकत्ता जा सकेंगे, साउथ में कब बुलेट ट्रेन आएगी। और आज इस वीडियो के अंदर मैं इसी के ऊपर चर्चा करूंगा। तो दोस्तों एक बात यहाँ पे समझना जरूरी है कि इस वीडियो के अंदर अब तक जो गवर्नमेंट ने काम किए हैं वो मैं आपको बताऊंगा, और साथ साथ उसके बाद में मैं मेरे स्पेकुलेशंस और मेरी प्रिडिक्शंस बताऊंगा कि किस तरीके से ये लाइंस बन सकती है। गवर्नमेंट स्टेटमेंट्स यहाँ पर मैं नहीं दे रहा हूँ second half of the video में, तो वो पहले समझते हैं। तो देखो, गवर्नमेंट ने जो है डीपीआर सर्विस का काम जो है वो बहुत पहले शुरू कर दिया था कई रूट्स के ऊपर, चाहे पूरा मुंबई से लेके अहमदाबाद टू Delhi रूट हो, Delhi से वाराणसी कलकत्ता हावड़ा तक का रूट हो, साउथ के कुछ रूट्स हो, ये सब के ऊपर काम चल रहा है। जो ब्रांच लाइंस भी डायमंड क्वाड्रिलेटरल में मेंशन की गई थी उनके ऊपर भी सर्वेस वगैरह हुए थे। फॉर एग्जाम्पल, जो मुंबई से लेकर नागपुर तक की लाइन है, इसके अंदर महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से भी काम किया था और सेंट्रल गवर्नमेंट भी इसके ऊपर कुछ हद तक ध्यान दे रही है। तो जो बुलेट ट्रेन लाइंस एक्स्ट्रा बनाने का काम है ये प्रिलिमिनरी बेसिस पर बहुत पहले शुरू हो चुका है, हालांकि कंस्ट्रक्शन इसका काफी दूर है। अगले स्टेप के बारे में बात करें जो गवर्नमेंट अब तक कर चुकी है वो ये है कि कई आने वाले समय में हमें ऐसी लाइंस देखने को मिल रही है, स्पेशली एक्सप्रेसवेज के अकॉर्डिंगली, जहां पर बुलेट ट्रेन लाइंस के लिए जगह छोड़ी जा रही है। यह स्पेशली महाराष्ट्र में हो रहा है। समृद्धि महामार्ग जो बना है उसके पास में ऑलरेडी जमीन एक्वायर कर ली गई थी high speed rail लाइन बनाने के लिए। रिसेंटली कुछ और नए हमें रोड्स भी बनते हुए देख रहे थे महाराष्ट्र के अंदर, जहां पर गवर्नमेंट जमीन एक्स्ट्रा एक्वायर कर रही है फ्यूचर में high speed rail लाइंस बनाने के लिए। तो ये भी एक प्रिलिमिनरी काम है। इसके साथ साथ गवर्नमेंट बीच में कुछ फिजिबिलिटी रिपोर्ट्स के बारे में बात कर चुकी है। फॉर एग्जाम्पल Delhi वाराणसी रूट को काइंड ऑफ फिजिबल नहीं बताया गया था करंट स्टैंडर्ड्स के हिसाब से, Delhi मुंबई फिजिबल था। तो उस हिसाब से भी गवर्नमेंट प्लानिंग कर सकती है कि कौन से रूट्स पहले बनने चाहिए। अब मैं उस हिसाब से बात करता हूँ कि गवर्नमेंट अभी के अभी इनका कंस्ट्रक्शन क्यों शुरू नहीं कर रही है और फ्यूचर में क्या टाइमलाइन हमें देखने मिल सकती है। तो देखो, जो मुंबई अहमदाबाद का रूट है ना, ये एक हाईली फीजिबल रूट है। करंटली इस रूट पर मल्टीपल दिन में ट्रेन चलती है। जो हाईवे दोनों शहरों के बीच में है वो one of the most congested है, और जो ट्रेन भी चलती है उसके अंदर प्रीमियम ट्रेन भी अभी फुल होती है। इनफैक्ट ये अकेला रूट है जहाँ पर double Vande Bharat express train चलती है और वो भी अभी एक सौ साठ की स्पीड से चलना शुरू हो जाएगी। तो ये लाइन काफी फीजिबल है, दो प्रॉस्परस सिटीज के बीच में काफी कम्यूटिंग होता है उसके हिसाब से। अगला Delhi तक का रूट है और फिर धीरे धीरे जो है ये एक्सटेंड होगी फीजिबिलिटी के हिसाब से कि लोग इसका इस्तेमाल कितने लेवल पे करेंगे उसके हिसाब से। अब कई लोग का क्रिटिसिज्म ये है कि बुलेट ट्रेन टिकट्स इतने महंगे हो गए, कैसे लोग इस्तेमाल करेंगे, थोड़ा सा और पैसा डाल के तो फ्लाइट्स आ जाएगी। पहली बात तो हमको पता नहीं टिकट प्राइसेस होंगे क्या। दूसरी बात, एक बात समझना जरूरी है, देश के अंदर पर कैपिटा इनकम काफी अच्छी स्पीड से बढ़ रहा है। कुछ सालों पहले फ्लाइट्स में भी कोई नहीं जाता था, आज एयरपोर्ट्स पे क्राउड है और फ्लाइट्स की टिकट्स कभी कभी मिल नहीं पाती। एट द सेम टाइम जैसे जैसे हमें रूट्स कंप्लीट होते हुए नजर आएंगे, वैसे वैसे जो रूट्स आज फीजिबल नहीं है, चाहे फिर वो वाराणसी तक का रूट हो या साउथ के कुछ रूट्स हो, वो भी फीजिबल होते हुए नजर आएंगे, क्योंकि हज़ारों लाखों लोगों की पेइंग कैपेसिटी बढ़ जाएगी, तो गवर्नमेंट उसके हिसाब से रूट्स को प्लान करेगी। दूसरा इशू जो अभी गवर्नमेंट के सामने वो है बजट्स का। बुलेट ट्रेन सस्ता प्रोजेक्ट नहीं है, सवा लाख करोड़ के आसपास इसकी कॉस्ट ऑलरेडी जा चुकी है। तो गवर्नमेंट ऑब्वियसली जो पूरा का पूरा बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट होगा वो आज के हिसाब से भी तकरीबन आठ दस लाख करोड़ का चला जाएगा। अब ये नंबर्स गवर्नमेंट ने नहीं दिए है, मैं मेरे स्पेकुलेशंस बता रहा हूँ, लेकिन ऑब्वियसली गवर्नमेंट इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट डायरेक्टली नहीं कर सकती। तीसरा इशू जो है वो है एक्चुअल में चीज़ों को टेस्ट करना। मैंने एक इंटरव्यू किया था सुधांशु मनी सर के बाद, जहाँ पर एक हिस्से में हमने बात की थी इसी कंसेप्ट के ऊपर कि क्या हमें पूरे नेटवर्क की ज़रूरत है। तब एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये मेंशन किया गया था कि फिजिबिलिटी या फिर कितना रिटर्न्स आएगा उसके सोच के बिना कभी भी एक पायलट प्रोजेक्ट जो है अच्छे लेवल पर एग्जीक्यूट होना चाहिए। उसके हिसाब से फिर रैपिड एक्सपांशन हो सकता है। गवर्नमेंट ने पहले भी ये किया है, हम में भी एक दो लाइंस मेट्रो की यहाँ वहाँ बनते हुए नजर आएगी, हम चीज़ें सीखेंगे और एक बार जब चीज़ें सीख लिए तो बहुत ही ज़्यादा स्पीड में हमें उसके बाद के प्रोजेक्ट्स में कंस्ट्रक्शन शुरू होते हुए नजर आता है। करंटली मुंबई अहमदाबाद रूट में पैसा तो बहुत सारा लग ही चुका है, लेकिन हम टेक्निक्स सीख रहे हैं, क्या दिक्कतें आते हैं वो समझ रहे हैं, इक्विपमेंट जो हमें लगते हैं वो हम अभी खुद बना भी रहे हैं। स्टार्टिंग में कई रेक्स जो है वो जापान से ही आएगी, हमारा स्टाफ ट्रेन हो रहा है और इसकी वजह से एक बेसिक लेवल की अंडरस्टैंडिंग हमें हो जाएगी। ये हमें Delhi मेट्रो के टाइम पे भी देखने मिला था, कलकत्ता मेट्रो के टाइम पे भी देखने मिला था। अब जैसे जैसे हम जो है इस लाइन को खुला कर देंगे और मोस्ट प्रोबेबली 2026 तक एटलीस्ट गुजरात साइड में बिलीमोरा तक का रूट हमें चलते हुए नजर आएगा, उसके बाद में हम आगे की रूट्स की बेटर प्लानिंग कर पाएंगे कि स्टेशन कैसे होने चाहिए, कौन सी चीज़ हम भारत में बना सकते हैं, सप्लाई चेन डेवलप होगा। हो सकता है चौथी पांचवी लाइन बनने तक हम रेक्स भी India में असेंबल करना शुरू कर दे, जो अभी तो जापान से ही पूरी तरीके से बंद कराएगी, और अकॉर्डिंगली जो है ये प्रोजेक्ट्स हमें एग्जीक्यूट होते हुए नजर आएंगे। तो अगर इन कंक्लूजन कहे तो मेन होगा फिजिबिलिटी एंड टेस्टिंग, जो गवर्नमेंट को करना भी बाकी है। नेक्स्ट होगा feasibility in terms of affordability, जो फ्यूचर में ज्यादा इंपॉर्टेंट बनेगी। उसके बाद में लैंड जो कुछ जगह पे लिया जा चुका है, कुछ जगह पे लेना पड़ेगा, और लास्टली जो है गवर्नमेंट का फिर एक बड़े लेवल पे फुल स्केल पे प्रोजेक्ट एग्जीक्यूट करना। सरप्राइजिंग नहीं होगा कि पहले एक दो लाइन के बाद में हमें तीन तीन चार चार लाइन का एग्जीक्यूशन एक साथ होते हुए नजर आए। और मेरे अनुमान के हिसाब से अहमदाबाद मुंबई लाइन खुलने के दो से ढाई साल बाद हमें ये प्रोजेक्ट जो है वो बहुत ही ज्यादा स्पीड में अंडर कंस्ट्रक्शन नजर आएंगे, डिपेंडिंग ऑन गवर्नमेंट वगैरह भी वो चीज़ भी बड़ा फैक्टर प्ले करती है। आपको इसके बारे में क्या लगता है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। मिलेंगे अगले वीडियो में।